So I am sure it will be really good, and I'm excited.
Tollywood superstar vijay deverakonda को तो आप सब जानते ही होंगे, जिन्होंने टॉलीवुड इंडस्ट्री को अर्जुन रेड्डी, गीता गोविंदम जैसी सुपर हिट फिल्में दी है। vijay deverakonda काफी कम समय में फेमस हुए हैं और ये सब इनके फैंस के कारण हुआ है, जिन्होंने इनकी एक्टिंग को बहुत पसंद किया है। तो इस वीडियो में मैं आपको vijay deverakonda के इक्कीस अननोन फैक्ट्स बताऊंगा, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। Fact number one, Vijay Deverakonda का पूरा नाम देवरकोंडा विजय सहाय है। ये इकतीस वर्ष के हैं और हैदराबाद के रहने वाले हैं। इन्हें बचपन से सिंगिंग और एक्टिंग में काफी रुचि थी। फैक्ट नंबर टू, विजय के पिता का नाम देवरकोंडा गोवर्धन राव है, जो एक टेलीविजन डायरेक्टर है और विजय का एक छोटा भाई भी है, आनंद देवरकोंडा। पेशे से ये भी एक एक्टर है। Fact number three, Vijay Deverakonda की स्कूलिंग आंध्र प्रदेश के एक boarding school Sathya Sai high secondary school से हुई है। vijay deverakonda स्कूलिंग डेज पे अपनी फैमिली से काफी कम मिला करते थे। Fact number four, Vijay Deverakonda ने अपनी ग्रेजुएशन हैदराबाद के बद्रुका कॉलेज ऑफ कॉमर्स से की है। ग्रेजुएशन के पूरा होने के बाद उन्होंने हैदराबाद के सूत्रधार थिएटर ग्रुप को ज्वाइन किया और अपने करियर की शुरुआत की। Fact number five, Sutradhar theatre group में उन्होंने तीन महीने तक एक्टिंग सीखी और कई स्टेज शो भी परफॉर्म किए। Fact number six, Vijay Deverakonda को अपना पहला ब्रेक दो हज़ार ग्यारह में आई तेलुगु फिल्म नूविला से मिला, जो एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म थी, पर उन्हें पहचान नहीं मिल पाई। Fact number seven, Vijay Deverakonda की पहली हिट फिल्म पेली चुपोलू, जिसमें वो लीड रोल में थे। ये film sixty fourth national film award की कैटेगरी में आई थी। Fact number eight, Arjun Reddy.
Saint Mary इस वक्त एक गोल से आगे चल रही है। देखते हैं कि टक्कर स्कोर कर पाते हैं या नहीं। देखते हैं आगे क्या होता है। चलो मार मार मार।
अर्जुन रेड्डी जो पर्दे पे सुपर हिट रही, इस फिल्म ने vijay deverakonda को सुपरस्टार बना दिया और इस फिल्म ने उन्हें पहला फिल्म फेयर अवार्ड भी दिलवाया। Fact number nine, Vijay Deverakonda acting में अच्छे होने के साथ साथ दिल के भी बहुत अच्छे हैं। उन्होंने अपना पहला फिल्म फेयर अवार्ड बेच दिया था, जिनसे उन्हें पच्चीस लाख रुपए मिले थे, जो उन्होंने सी एम रिलीफ फंड को दान कर दिए थे।
I just feel like giving this award. I would like to give it off to the Chief Minister's Fund.
I think uh, it will be an absolute honor to accept.
Fact number ten, Vijay Deverakonda के फैंस उन्हें राउडी के नाम से बुलाते हैं। हाल ही में इन्होंने मिंत्रा पर एक क्लोथिंग ब्रांड लॉन्च किया है जिसका नाम इन्हें राउडी वेयर रखा है, जो नंबर वन पे चल रहा है। Fact number eleven, Vijay food delivery app Zomato के ब्रांड एम्बेसडर भी रह चुके हैं। फैक्ट नंबर ट्वेल्व, विजय का बचपन से सपना था कि वो किसी फिल्म में अपना एक गाना गाए और ये सपना उन्होंने अपनी फिल्म गीता गोविंदम से ही पूरा किया। फिल्म गीता गोविंदम में उन्होंने एक गाना गाया है जो केवल पैंतालीस मिनट में रिकॉर्ड किया गया है और विजय क्लासिक म्यूजिक सीखने की भी कोशिश कर रहे हैं। फैक्ट नंबर थर्टीन, जैसा मैंने बताया कि vijay deverakonda के लिए उनके फैंस ही उनके लिए सब कुछ है और वो अपने फैंस की जितना हो सके उतनी मदद करते हैं। विजय अपने एक फैन को फिल्म फेयर अवार्ड में भी ले जा चुके हैं। फैक्ट नंबर फोर्टीन, कबीर सिंह जो अर्जुन रेड्डी की एक रीमेक है और ये फिल्म पर्दे पे ब्लॉकबस्टर रही। विजय ने इस फिल्म को कभी नहीं देखा पर वह चाहते थे कि कबीर सिंह सफल हो। फैक्ट नंबर फिफ्टीन, विजय के फेवरेट एक्टर रणबीर कपूर, अल्लू अर्जुन और महेश बाबू जैसे सुपर हिट एक्टर हैं जो उन्हें इंस्पायर्ड करते हैं। फैक्ट नंबर सिक्सटीन, विजय ने अब तक सत्रह फिल्में की है जिसमें से पांच के लिए उन्हें अवार्ड दिया गया है। फैक्ट नंबर सेवनटीन, विजय ने दो हज़ार उन्नीस में एक नॉन प्रॉफिटेबल फाउंडेशन स्टार्ट किया था जिसमें तेलंगाना और आंध्र प्रदेश जैसे राज्य में जो बच्चे तेज है और आगे पढ़ना चाहते हैं उन्हें आगे बढ़ने में सपोर्ट करती है। फैक्ट नंबर अठारह, vijay deverakonda का बर्थडे नौ मई को आता है। विजय ने अपने बर्थडे पर अपने फैंस के लिए तीन ट्रक आइसक्रीम बांटी थी। फैक्ट नंबर उन्नीस, vijay deverakonda ने अर्जुन रेड्डी में काफी सिगरेट पी थी जिससे उन्हें सिगरेट की लत ही लग गई थी। अभी भी वो अपनी लत को छुड़ाने की कोशिश कर रहे हैं। फैक्ट नंबर बीस, विजय अपने खाली समय में story भी लिखा करते हैं और ये वो चौथी क्लास से करते आ रहे हैं। फैक्ट नंबर इक्कीस, अब बात करें vijay deverakonda पर फिल्म कितना चार्ज करते हैं तो अर्जुन रेड्डी के सक्सेस के बाद विजय पर फिल्म का पांच करोड़ रुपए चार्ज करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। तो vijay deverakonda के रियल फैन इस वीडियो को लाइक करो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो मैं मिलता हूं तुम्हें अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।